क्या आप जानते हैं पहलवान ऐसी क्या चीज़ें खाते हैं जिसकी वजह से उनकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रॉन्ग होती है, उनका Stamina इतना अच्छा होता है और वे इतनी देर तक वर्कआउट कर पाते हैं? बादाम, मुनक्का, दूध, घी, इनके बारे में मैंने अपनी पुरानी वीडियोज में जिक्र किया है, बट इनसे भी अलग कुछ सीक्रेट चीज़ें ऐसी है जो शायद ही कोई पहलवान आपको इतनी आसानी से बता पाएगा, क्योंकि हर किसी का अपना सीक्रेट होता है और कंपटीशन में हर कोई ये सोचता है कि हम एक दूसरे से ज़्यादा आगे जाएं। आज आपको सात बेस्ट ऑफ ऑल रामबाण चीज़ों के बारे में बताएंगे जो कि आपकी हेल्थ को मेंटेन करने के लिए, आपकी स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगी। मार्केट में जितनी भी हर्बल और आयुर्वेदिक चीज़ें अवेलेबल है, स्पोर्ट्स फूड अवेलेबल है, उनमें कहीं ना कहीं इनका यूज होता है। भाई अपने चैनल पर दो लाख लोगों का परिवार हो गया है, ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। अपना चैनल भाई सवादाम बनाया था, आज भगवान की दया आप सारे इतना प्यार दे रहे हो तो आप सबका भरोसा नहीं टूटने देंगे ज़्यादा चैनल पे, इसलिए मैं फालतू की बातें कर रहा हूँ, जो काम काम की चीज़ें है ना वह डाले आ रहा। तो भाई पहली चीज़ है Aswagandha, दूसरी shilajit, तीसरी keeda jadi, चौथी Safed Musli, पांचवी Ginseng, छठी Satavar, सातवीं sona bhasam. सातों की सातों रामबाण हर बीमारी के लिए, immunity के लिए, और आपको शरीर में थकावट ना रहे और आप ऐसे ही अच्छा वर्कआउट करते रहे, आपकी सेहत मेंटेन रहे, आपकी कोई भी क्रोनिक डिसीज भी हो रही है उसको भी ठीक करने में ये सारी चीज़ें मदद करे है। इनमें Aswagandha और Ginseng प्लांट रूट्स होती है। इंडिया में Aswagandha बोलते हैं, बाहर देश इसी के टाइप को Ginseng बोलते हैं। Ginseng में कोरियन Ginseng, अमेरिकन Ginseng और वियतनाम Ginseng अच्छी मानी जाती है, जिसमें कोरियन सबसे बेस्ट मानी जाती है। Aswagandha की तरह Safed Musli और Satavar भी इंडिया में इजीली अवेलेबल हो जाती है। टीनेजर्स के लिए मैं Aswagandha, Satavar, Safed Musli प्रेफर करूंगा। ये हाइट ग्रोथ में हेल्प करती है, एच जी एच को बूस्ट करने में मदद करती है और ये इतनी महंगी भी नहीं है, तो टीनेजर्स के लिए ये सबसे बेस्ट चीज़ें हैं। Shilajit और keeda jadi दोनों ऐसी चीज़ है जो अच्छे तो अच्छा पहलवान लगभग यूज करता हुआ मिलेगा। काफ़ी प्रचलित है ये keeda jadi और shilajit. Shilajit के ऊपर पहले वीडियो बना रखी है, keeda jadi के ऊपर भी वीडियो बना रखी है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Keeda jadi के ऊपर एक अलग तो वीडियो आएगी जिसमें ये बताएंगे कि भाई असली keeda jadi और अच्छी keeda jadi की क्या पहचान है। Last but not the least sona bhasam.
भाई ये प्रेफर मैं जब करूँगा आपको यूज करने के लिए जब आप एक्सट्रीम लेवल की मेहनत कर रहे हो। अगर आप हाई लेवल की मेहनत नहीं कर रहे हो तो भाई कोई फ़ायदा नहीं इसको लेने का, क्योंकि फालतू आप अपने रुपये वेस्ट करोगे और कहीं ना कहीं आपके लीवर झलका मार जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं। क्यों गर्म चीज़ें इसमें डल कर काफ़ी लगभग जितनी चीज़ें मैंने बताई है ना सारी, इनमें से भी कुछ चीज़ें इस sona bhasam में डलिया करें। और sona bhasam में अलग तो भी कई डाल की चीज़ें डल के च्यवनप्राश में भी डलिया करे या sona bhasam में, और कुछ जो है पुड़िया टाइप में शहद के साथ लेने की भी हुआ है। तो भाई ना तो मैं कोई वैद्य ना मैं कोई डॉक्टर, बट अपने पहलवान भाइयों ने देखा हा, अखाड़ा ने देखा हा, इतने साल तो ऑब्जर्व करने लग रहे हा, एक्सप्लोर करने लग रहे हा, तो सोचा कि ये चीज़ सारी आपके सामने बतावा कि क्या दिनचर्या रवे है, क्या पहलवान खावे है, ताकि वो चीज़ वहाँ तक ही लिमिटेड ना रहे। हमारे यंग रेसलर्स जो ऐसी ऐसी जगह, ऐसी ऐसी स्टेट्स में है जहाँ पे फैसिलिटी प्रॉपर नहीं है, जहाँ पे गाइडेंस प्रॉपर नहीं है, वहाँ तक ये चीज़ें पहुँच सके। अपने दौरे तक कोई चीज़ बना के नहीं बोलते भाई, जो चीज़ पहलवान यूज कर रहे हैं, जो चीज़ हमारे कोच हमें गाइडलाइंस देवे है, वे चीज़ें आपके आगे बतावा हम। तो इस चीज़ के लिए आप हम पर भरोसा रखिए, आपका भरोसा कभी टूटन नहीं देंगे। होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और वीडियोज की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। भोले बाबा जी सा किसे में दम नहीं है, देसी किसे तय कम नहीं है।